Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको strap blouse की cutting और stitching बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने एक मीटर ब्रॉकेट का फैब्रिक लिया हुआ है और आधा मीटर मैंने अस्तर लिया हुआ है। तो सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट की cutting अस्तर पर करेंगे। तो अस्तर को मैंने डबल फोल्ड करके बिछाया हुआ है और इसकी जो लंबाई है वो मैंने पंद्रह इंच की रखी है। ये चौदह इंच की लंबाई हमारी रेडी होगी। आप अपनी पसंद से लंबाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी शोल्डर के लिए हमें साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाना है। तो पूरा शोल्डर हमारा चौदह इंच का है, तो उसमें से तीन इंच हमें कम करना है तो ग्यारह इंच होता है और ग्यारह का आधा साढ़े पाँच इंच पर हमें निशान लगाना है। और आर्म होल की लंबाई के लिए हमें छः इंच पर निशान लगाना है। शोल्डर हमने साढ़े पाँच इंच का लिया है तो आर्म होल हमें छः इंच का लेना है और छः इंच पर निशान लगाते हुए एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी यहाँ से हमें चेस्ट का मेज़रमेंट लेना है, तो आपकी चेस्ट का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और एक इंच हम टक्स के लिए रखेंगे और दो इंच हमें सिलाई मार्जिन के लिए छोड़ना है। तो इस तरह से हमें तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करके उसमें एक इंच टक्स के लिए लेना है और दो इंच सिलाई मार्जिन के लिए छोड़ना है। तो मैंने ग्यारह इंच पर निशान लगाया है। अभी नीचे से हमें कमर की चौड़ाई का चौथा भाग करना है और वहाँ पर भी एक इंच टक्स के लिए रखेंगे और दो इंच हमें सिलाई मार्जिन के लिए छोड़ना है। तो नीचे से भी हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट करके तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने दस इंच पर निशान लगाया है और साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी यहाँ पर हम गले की चौड़ाई के लिए निशान लगाएंगे। तो आगे से आप जितना भी चौड़ा गला रखना चाहते हैं उतना आपको निशान लगाना है। तो मैं सात इंच का गला रखने वाली हूँ, तो मैंने साढ़े तीन इंच पर निशान लगाया है। आप इससे भी ज़्यादा गला चौड़ा रखना चाहते हैं तो आप चार इंच पर भी निशान लगा सकते हैं। मैंने साढ़े तीन इंच पर निशान लगाया है। अभी उसके नीचे हमें चार इंच पर एक निशान लगाना है। अभी देखिए यहाँ पर आप जितनी स्ट्रेप की लंबाई रखना चाहते हैं उतना आपको निशान लगाना है। मैंने चार इंच पर निशान लगाया है। ये निशान आप पाँच इंच पर भी लगा सकते हैं। उसके आगे हमें ज़्यादा लंबा निशान नहीं लगाना है, तो मैंने चार इंच पर निशान लगाया है। अभी गले की लंबाई के लिए हमें छः इंच पर निशान लगाना है। आप गले की लंबाई अपनी पसंद से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं या आप सात इंच का गला भी रख सकते हैं। मैंने छः इंच का गला रखा है और इसमें इस तरह से हमें स्वीट हार्ट शेप ड्रॉ कर देना है आगे के लिए। अभी इस निशान को हम आर्म होल के साथ जॉइंट करेंगे। तो आर्म होल के लिए हमें एक इंच पर निशान लगाना है और जो हमने स्वीट हार्ट शेप ड्रॉ किया है उसके साथ हमें आर्म होल के साथ इस तरह से मिला देना है। ये शेप कुछ इस तरह से नज़र आएगा। देखिए ये इस तरह से हमारा शेप रहेगा। अभी हम प्रिंसेस कट के लिए निशान लगाएंगे। तो बंद वाली साइड से हमें साढ़े तीन इंच पर निशान लगाना है प्रिंसेस कट के लिए और ऊपर से टक्स पॉइंट लिए हमें दस इंच पर निशान लगाना है। इस तरह से हम दस इंच पर निशान लगा देंगे।
जहाँ पर हमारे गले की चौड़ाई है वहाँ से 10 इंच पर निशान लगाना है और इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। और जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसके दोनों साइड पर हमें आधा आधा इंच पर निशान लगाते हुए इस तरह से तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है दोनों ही साइड से। देखिए इस तरह से। अभी इस लाइन को जो हमने आर्म होल का शेप दिया है उसके साथ हमें मिला देना है। देखिए इस तरह से जो हमने आर्म होल का शेप ड्रॉ किया है उसे इस तरह से मिला देंगे और नीचे से हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमारा प्रिंसेस कट का शेप रहेगा। अभी हमें इसकी cutting कर देनी है। तो उससे पहले हमें स्ट्रेप की लंबाई को ध्यान में रखना है। तो मैंने चार इंच की लंबाई रखी है, तो ये लंबाई हमें ध्यान में रखनी है। उसके बाद हमें इसकी cutting कर देनी है और जो हमने प्रिंसेस कट ड्रॉ किया है उसकी भी हम cutting कर देंगे। तो देखिए इस तरह से हमारी cutting हो चुकी है और इस तरह से हमारा ये सेंटर वाला पार्ट रहेगा और ये दोनों ही हमारे प्रिंसेस कटोरी के पार्ट कुछ इस तरह से आएंगे साइड में। अभी हम बैक पार्ट की cutting करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने डबल फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड है। अभी ऊपर से हमें आधा आधा इंच पर निशान लगाते हुए एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। इसे हम बैक ओपन रखने वाले हैं। अभी जो हमने आगे वाला पार्ट कट किया है उसे इस तरह से बिल्कुल किनारे पर रख देना है। आधा इंच पर जो हमने निशान लगाया है उसे छोड़ते हुए इस तरह से फ्रंट का पार्ट रख देना है और उसके साइड में हमें जो हमने प्रिंसेस कटोरी कट की थी उसे इस तरह से रख देना है। अभी जितना हमने आगे का गला कट किया था उतना ही हम पीछे का गला भी कट करेंगे। तो पहले जो हमारी प्रिंसेस कटोरी का ऊपर से शेप है वहाँ पर हमें एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है और गले की लंबाई के लिए भी हमें छः इंच पर ही निशान लगा देना है। तो पीछे का गला भी हमें छः इंच का ही लेना है, तो छः इंच पर इस तरह से निशान लगा देंगे। और जो हमने आर्म होल के लिए लाइन ड्रॉ की है उस लाइन को हमें पूरी सीधी इस तरह से खींच लेना है। देखिए इस तरह से सीधी लाइन हम ड्रॉ कर लेंगे। पीछे की साइड में कोई भी आर्म होल हमें ड्रॉ नहीं करना है। उसके बाद हमें दोनों पार्ट्स को हटा देना है और इसकी हमें cutting कर देनी है। तो पहले साइड में हमें दो इंच पर निशान लगा देना है फिटिंग के लिए। ऊपर की तरफ भी और नीचे की तरफ भी हमें इस तरह से दो इंच पर निशान लगाते हुए एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। ये हमारी फिटिंग वाली लाइन रहेगी। अभी हमें इसकी है। देखिए इस तरह से cutting कर लेंगे और सेंटर में भी हम कट लगाकर इसे अलग कर देंगे। यहाँ पर हम हुक एंड आइस लगाएंगे। तो जो हमने फिटिंग के लिए लाइन ड्रॉ की है वहाँ पर हम छोटा सा कट लगा देंगे दोनों ही साइड में। तो इस तरह से हमारे दो पार्ट रहेंगे पीछे के लिए। अभी जैसे हमने अस्तर कटा है बिल्कुल वैसे ही हमें मेन फैब्रिक पर भी इसकी cutting कर देनी है। तो तो देखिए मैंने मेन फैब्रिक की cutting कर ली है। जैसे हमने अस्तर कट किया था बिल्कुल वैसे ही मैंने मेन फैब्रिक की भी cutting कर दी है।
बैक पार्ट की भी और फ्रंट पार्ट की भी मैंने cutting कर ली है। अभी हमें दो स्ट्रिप लेनी है तो स्ट्रिप की जो चौड़ाई आपको ध्यान रखनी है, हमने चार इंच की रखी थी तो टोटल हमारा आठ इंच होता है और एक एक इंच हम सिलाई मार्जिन के लिए छोड़ेंगे तो मैंने दस इंच की स्ट्रिप ली हुई है। और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने दो इंच की रखी है। अभी पट्टी की दोनों साइड की किनारे को फोल्ड करेंगे और अंदर भी एक बार फोल्ड करते हुए इसमें हम सिलाई लगा देंगे। इसी तरह से दोनों स्ट्रिप को हम फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे। तो देखिए मैंने दोनों स्ट्रिप को रेडी कर लिया है। अभी अस्तर में जो हमने साढ़े तीन इंच पर निशान लगाया था, वहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा देंगे। इस तरह से फोल्ड करते हुए हमें एक छोटा सा कट लगा देना है। ये हमारी गले की चौड़ाई रहेगी साढ़े तीन इंच की। तो इस तरह से दोनों साइड पर हमें एक छोटा सा कट लगा देना है। उसके बाद ये जो हमारा मेन वाला फैब्रिक है, वहाँ पर भी हम निशान लगा देंगे। जो हमने कट लगाया है, वहाँ पर हमें एक छोटा सा निशान लगा देना है दोनों ही साइड पर, ताकि हमें पता चले हमें स्ट्रिप कहाँ पर अटैच करनी है। उसके बाद हमें मेन फैब्रिक को सीधा रखना है और जो हमने दोनों साइड पर निशान लगाया है, उसके ऊपर हमें स्ट्रिप को रखना है। जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, बिल्कुल उसी तरह से हमें दोनों ही स्ट्रिप को दोनों निशानों के ऊपर इस तरह से रखना है। उसके बाद उसके ऊपर हम अस्तर को रखेंगे और इसके जो स्वीट हार्ट शेप है उसमें हम सिलाई लगाएँगे ऊपर वाली साइड से। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें छोटे छोटे से कट लगाएँगे और कट लगाने के बाद जो हमारा अस्तर है उसे हमें उल्टी साइड पर पलट देना है। तो ये स्ट्रिप हमारी बाहर निकल आएगी। और पलटने के बाद हम इसके ऊपर कवर सिलाई लगाएँगे और तीनों साइड से इसे अस्तर के साथ जॉइंट भी कर लेंगे। तो देखिए मैंने कवर सिलाई लगाकर इसे अस्तर के साथ जॉइंट कर लिया है। अभी ये जो हमारी प्रिंसेस कटोरी है, उसे भी हमें मेन फैब्रिक के ऊपर रखना है और ऊपर की साइड पर हमें सिलाई लगानी है और सिलाई लगाने के बाद हम अस्तर को उल्टी साइड पर पलट देंगे। इस तरह से हमें उल्टी साइड पर अस्तर को पलट देना है। और पलटने के बाद हम इसे तीनों साइड से सिलाई लगाकर अस्तर के साथ जॉइंट कर लेंगे दोनों ही कटोरी को। तो देखिए मैंने दोनों ही प्रिंसेस कटोरी को पलट दिया है और इसे तीनों साइड से अस्तर के साथ जॉइंट भी कर लिया है। अभी ये जो हमारा सेंटर वाला पार्ट है उसके ऊपर हमें प्रिंसेस कटोरी को इस तरह से रखते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। दोनों ही साइड से हम दोनों प्रिंसेस कटोरी को इस तरह से रखते हुए इसमें सिलाई लगाकर दोनों ही साइड से हम इसे ज्वाइंट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगाकर प्रिंसेस कटोरी को ज्वाइंट कर लिया है। आप चाहे तो यहाँ पर कप्स भी अटैच कर सकते हैं। मैं इसे बिना कप्स के ही बनाने वाली हूँ।
अभी हम बैक पार्ट को रेडी करेंगे। तो साइड में हमने फिटिंग के लिए दोनों साइड में कट लगा दिया है। अभी सेंटर में हमें आधा इंच छोड़ते हुए साढ़े तीन इंच पर एक निशान लगाना है। ये हमारी गले की चौड़ाई है। तो दोनों साइड पर हमें साढ़े तीन इंच पर निशान लगाना है, आधा इंच छोड़ते हुए। उसके बाद जो हमने निशान लगाया है, वहाँ पर हमें एक छोटा सा कट लगा देना है दोनों ही साइड में। इस तरह से हम छोटा सा कट लगा देंगे और मेन फैब्रिक को हमें सीधा ही रखना है। और ये जो हमारा फ्रंट का पार्ट हमने रेडी किया है, उसे हम हटा रखेंगे और जो हमने छोटा सा कट लगाया है, वहाँ पर हमें स्ट्रिप को इस तरह से रखना है दोनों ही साइड में। इस तरह से हम स्ट्रिप को रखेंगे। उसके बाद हमें इसके ऊपर अस्तर को रखना है। दोनों ही पार्ट के अस्तर को हम रखेंगे तो मेन फैब्रिक को सीधा ही रखेंगे, उसके ऊपर हमें अस्तर को रखना है और ऊपर की साइड और सेंटर की साइड हमें सिलाई लगानी है दोनों ही पार्ट्स में। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी जो इसके कोने हैं दोनों साइड पर, वहाँ पर हमें एक छोटा सा कट लगा देना है। दोनों ही पार्ट्स में हम एक छोटा सा कट लगा देंगे और अस्तर को उल्टी साइड पर पलट देंगे। देखिए इस तरह से उल्टी साइड पर अस्तर को पलट देना है और पलटने के बाद हम इसके ऊपर कवर सिलाई लगा देंगे। तो ये स्ट्रिप हमारे इस तरह से दोनों ही पार्ट्स में जॉइंट हो जाएंगी। अभी इसके ऊपर हम कवर सिलाई लगाकर इसे अस्तर के साथ जॉइंट कर लेंगे दोनों ही पार्ट्स को। तो देखिए मैंने इसके ऊपर कवर सिलाई लगाकर इसे अस्तर के साथ जॉइंट भी कर लिया है दोनों ही पार्ट्स को। अभी हम यहाँ पर एक पट्टी अटैच करेंगे आइस बनाने के लिए। तो मैंने दो इंच चौड़ी पट्टी ली है, उसे हमें डबल फोल्ड कर लेना है और राइट साइड पर हम इसे आधी पट्टी को बाहर की तरफ रखते हुए इसमें हम सिलाई लगा देंगे। और सिलाई लगाने के बाद हम इसमें टक्स के लिए चार इंच पर निशान लगाएंगे और ऊपर की तरफ भी हमें चार इंच पर निशान लगाना है। नीचे से भी हम चार इंच पर निशान लगाएंगे और ऊपर से भी चार इंच पर निशान लगाते हुए सीधी लाइन ड्रॉ करते हुए हमें इस तरह से टक्स लगा देना है। दोनों ही पार्ट्स में हम चार इंच का गैप रखते हुए इसमें टक्स लगा देंगे। तो देखिए मैंने पट्टी को भी अटैच कर लिया है और दोनों ही पार्ट्स मैंने टक्स भी लगा दिए हैं। अभी हमें इस तरह से इसे सीधा कर लेना है और बिल्कुल किनारे पर हम एक सिलाई लगा देंगे दोनों ही साइड से। तो देखिए मैंने किनारे पर सिलाई लगा दी है दोनों ही साइड से। अभी इसे हम इस तरह से पूरा खोल देंगे और इसमें हम कमर पट्टी अटैच करेंगे। तो मैंने दो इंच चौड़ी पट्टी ली हुई है और इसे सीधी साइड से ही रखते हुए हम इसमें सिलाई लगाएंगे और पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड पर मोड़ देना है। तो देखिए मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है।
अभी हमें इसे उल्टा कर देना है। पहले किनारे पर हम एक कवर सिलाई लगा देंगे दोनों ही साइड पर, बिल्कुल किनारे पर सिलाई लगाएंगे। उसके बाद हमें सेंटर में एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है और जितना भी हमारा मेज़रमेंट है उतना हमें निशान लगाना है। तो सेंटर से मैंने आठ इंच पर निशान लगाया है चेस्ट के लिए और कमर के लिए हमें सात इंच पर निशान लगाना है। इस तरह से निशान लगाते हुए हमें एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है और इसी तरह से दूसरी साइड पर भी हम चेस्ट के लिए आठ इंच पर निशान लगाएंगे और कमर के लिए सात इंच पर निशान लगाएंगे और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है इस तरह से और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे दोनों ही साइड से। तो देखिए मैंने इसमें फिटिंग की सिलाई लगा दी है दोनों ही साइड से। अभी बैक पार्ट में हम आईज बना लेंगे और दूसरी साइड पर हम हुक्स लगा लेंगे और इसी के साथ ही हमारा स्ट्रैप ब्लाउज बनकर रेडी हो चुका है और ये है इसका फाइनल लुक। अगर आप इसी मेज़रमेंट से ब्लाउज़ बनाते हैं तो आपको ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बैठ जाएगा। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको आज का ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.